Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग फोर बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे। आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा। एएच Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ओके ना, जो पहला इंफॉर्मेशन है वो है फ्रेश एडमिशन करने को लेकर। जुलाई 2023 सेशन के लिए फ्रेश एडमिशन करने का Last Date आज ही 30 सितंबर तक है, till 12 PM। Except certificate programme, बाकी अदर जितने भी प्रोग्राम हैं वहां पे आप एडमिशन ले सकते हैं, चाहे वो बैचलर डिग्री हो या मास्टर डिग्री हो, चाहे ईयरली बेस्ड प्रोग्राम हो या सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम ना। इसके बाद से Last Date एक्सटेंड हो गया या नहीं, तो देखो मैं आप लोग को बता दूं कि जितने भी सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम है, चाहे बीसीए हो, एमसीए हो, एमबीए हो, ये सभी प्रोग्राम में Last Date एक्सटेंड होगा ही नहीं, अब होने की कोई उम्मीद ही नहीं है, कोई एकदम ना के बराबर है। क्यों? उसका वजह यह है कि बस आज 30 सितंबर है, अक्टूबर नवंबर सिर्फ दो महीने बाद दिसंबर में उनका एग्जाम होने वाला है, जो भी सेमेस्टर साइकिल के स्टूडेंट होंगे। इसलिए इसके बाद से Last Date एक्सटेंड नहीं किया जाएगा, क्योंकि फिर उसके बाद से मौका नहीं मिल पाएगा स्टूडेंट को एग्जाम देने के लिए एंड असाइनमेंट सबमिट करने के लिए। तो सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम का Last Date आज ही है एंड आज के बाद से Last Date एक्सटेंड नहीं किया जाएगा, ये आप लोग श्योर रखिए। और अगर आपको एडमिशन लेना है तो बीसीए, एमसीए, एमबीए या जितने भी सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम है उसमें आज ही एडमिशन ले लीजिए। ईयरली साइकिल का थोड़ा सा उम्मीद है भी, हालांकि चांसेस उसका भी कम है क्योंकि बहुत ज़्यादा डेट एक्सटेंड हो गया है, लेकिन इससे पहले भी ईयरली साइकिल के जितने भी स्टूडेंट हैं, I mean programme है, उनका Last Date एक्सटेंड होने की थोड़ा सा उम्मीद है, क्योंकि उनका एग्जाम जो होने वाला है वो जून 2024 में होने वाला है एंड असाइनमेंट जो सबमिट करना है वो मार्च 2024 में सबमिट करना है उन लोगों को। तो थोड़ा सा चांसेस है कि ईयरली साइकिल का एक्सटेंड हो भी जाए, लेकिन सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम का एक्सटेंशन की उम्मीद एकदम नहीं है, अब एक्सटेंड नहीं होगा। तो आप जिस भी प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आज ही एडमिशन ले ले, आज Last Date है। Re-Registration अब एक्सटेंड नहीं किया जाएगा, आज Last Date है, इसके बाद से कोई भी फर्दर एक्सटेंड नहीं किया जाएगा। जितने भी स्टूडेंट ने अभी तक Re-Registration नहीं करवाया जुलाई 2023 सेशन में, करवा ले, दो सौ रुपया का लेट फाइन देने के बाद से, इसके बाद से एक्सटेंड नहीं किया जाएगा, ये कंफर्म है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत महीनों से Re-Registration चल रहा है। किसको करवाना है Re-Registration, उसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ है, कैसे करना है उसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ है, New Admission कैसे लेना है उसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ है, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर आपको नहीं पता है कि आपको Re-Registration करना है या नहीं, तो अभी के अभी वो वीडियो देखो, और अगर आप करवाना है तो एकदम इंस्टेंटली Re-Registration कर लेना। रात बारह बजे तक आपको टाइम मिलेगा Re-Registration करने के लिए। अभी पोर्टल चल रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप लोग आराम से कर सकते हो। ना जो तीसरा इन्फॉर्मेशन है वो है Exam Form को लेकर। देखो Exam Form को लेकर इसलिए मैं अभी वीडियो बना रहा हूं क्योंकि जब स्टार्टिंग में Exam Form स्टार्ट किया गया था उस वक्त Last Date था 30 सितंबर। अब देखो इग्नू के ज़्यादातर स्टूडेंट हर एक एक चीज़ से अपडेट नहीं रहते। जब Exam Form रिलीज हुआ उस वक्त उन्होंने देखा कि 30 सितंबर तक Last Date है, उसके बाद से उन्होंने अपडेट लिया ही नहीं या कोई चेक किया ही नहीं, तो उन लोग को लग रहा होगा कि आज ही Last Date है और आज ही छः बजे तक उनको Exam Form फिलअप करना होगा, लेकिन नहीं, Exam form fill up करने का Last Date को 15 अक्टूबर तक without any late fine extend कर दिया गया है, चाहे वो ऑनलाइन प्रोग्राम हो या फिर ओडीएल प्रोग्राम हो, ठीक है। तो उसका लेकर नोटिफिकेशन रिलीज किया था जो आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। तो जितने भी स्टूडेंट ने Exam Form फिलअप नहीं किया तो अगर आप फिलअप कर दोगे अभी तभी सही रहेगा, और अगर नहीं भी करोगे तो 15 अक्टूबर तक आप लोग कर सकते हो। Exam Form का Last Date 15 अक्टूबर तक एक्सटेंड किया गया है, तीस सितंबर तक नहीं है, क्योंकि स्टार्टिंग में बोला गया था कि 30 सितंबर तक छः बजे तक रहेगा, तो स्टूडेंट हो सके तो पैनिक कर सकते हैं अगर उनको इन्फॉर्मेशन नहीं होगा तो। एंड लास्टली असाइनमेंट को लेकर कि असाइनमेंट सबमिशन करने का Last Date आज तीस सितंबर है, लेकिन इसको फर्दर एक्सटेंड किया जाएगा। अभी तक नोटिस रिलीज नहीं किया गया। जब मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ तब, आई मीन जब रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो शाम के पाँच बज के बीस हो गए हैं। आ, लेकिन क्योंकि आज सैटरडे है, अगर आज नोटिफिकेशन नहीं आया तो पैनिक नहीं करना है। संडे मंडे दो दिन और आपको वेट करना पड़ेगा, क्योंकि दो दिन हॉलीडे है। तीन तारीख को, सॉरी हाँ तीन तारीख को नोटिफिकेशन रिलीज किया जा सकता है, या फिर आज रात तक भी नोटिफिकेशन रिलीज किया जा सकता है, लेकिन Last Date एक्सटेंड किया जाएगा। ऑलरेडी जितने भी असाइनमेंट है वहां पे इस चीज़ को अपडेट कर दिया गया, सिर्फ पुराने असाइनमेंट में ही तीस सितंबर लिखा हुआ है। यहाँ पे आप लोग को मैं मास्टर ऑफ इकोनॉमिक्स का भी असाइनमेंट का क्वेश्चन पेपर दिखा सकता हूँ, यहाँ पे भी थर्टी फर्स्ट अक्टूबर ही लिखा हुआ है Last Date, एंड चांसेस है कि आप लोग को नोटिफिकेशन के जरिए जल्द ही बता दिया जाएगा, डायरेक्ट थर्टी फर्स्ट अक्टूबर ही कर दिया जाए या फिर पहले पंद्रह और उसके बाद से थर्टी फर्स्ट किया जाएगा। लेकिन थर्टी फर्स्ट के बाद से एक्सटेंशन की उम्मीद मत रखना, क्योंकि प्रीवियस सेशन में इग्नू ने एक बार Last Date एक्सटेंड किया था, उसके बाद से फिर बंद कर दिया था। तो आप लोग रिस्क मत लेना, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक एकदम सबमिट कर देना एंड उसके बाद से फिर आप लोग एग्जाम की तैयारी में लग जाना। तो चार इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। फ्रेश एडमिशन करने का Last Date, semester based program का एडमिशन का Last Date एक्सटेंड नहीं किया जाएगा। ईयरली साइकिल का थोड़ा सा चांसेस है कि एक्सटेंड किया जा सकता है, लेकिन ईयरली साइकिल में अगर आपको एडमिशन लेना है तब भी आप ले लेना, Last Date की एक्सटेंशन का उम्मीद मत करना, क्योंकि इग्नू ने आज ट्विटर पे ट्वीट किया था कि आज Last Date है, ठीक है, ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से किया गया था। तो हालांकि इससे पहले भी ऐसा किया गया, लेकिन फिर एक्सटेंड किया गया, लेकिन ईयरली साइकिल का, सेमेस्टर साइकिल का नहीं होगा, ईयरली साइकिल का थोड़ा सा चांसेस है, रिस्क हालांकि मत लेना। Re-Registration का अब एक्सटेंड नहीं किया जाएगा, करना है तो आज ही कर लेना बारह बजे तक, उसके बाद से करोगे तो फिर नहीं हो पाएगा एंड सिक्स मंथ आपका लॉस हो जाएगा। Exam Form फिलअप करने के Last Date पंद्रह अक्टूबर तक एक्सटेंड किया गया विदाउट एनी लेट फाइन, तो आप लोग आराम से Exam Form फिलअप कर सकते हो। एंड असाइनमेंट सबमिशन करने का भी Last Date एक्सटेंड किया जाएगा। आज अगर नोटिफिकेशन नहीं आया बाई चांस तो आप लोग को तीन अक्टूबर तक का इंतजार करना पड़ेगा, लेकिन नोटिफिकेशन जरूर आएगा एंड असाइनमेंट सबमिशन करने का Last Date को जरूर एक्सटेंड किया जाएगा। तो ये चार इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि आज Last Date है, काफी स्टूडेंट इसको लेकर सुबह से ही क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो मुझे लगा कि वीडियो के माध्यम से ही आप लोग को बता देना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा, इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर किया ताकि उनको भी सभी इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप एच Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.